नमस्कार में तरो मेरा नाम है नमन आप देख रहे हैं एंडरो आइट तो इस वाली वीडियो में करंट आफर्स के आधार पेट बेस्मार्टफोन अंडे 20,000 जो मेरी लिस्ट के अकॉर्डिंग है वो बताऊंगा बस आप वीडियो को लाइक और चैनल सब्क्राइब करिए हम प्राइब करते हैं नमबर पांच आईकू जीशिक्स या फिर वीवो टीवन फोटी फोर वाट यह अलग लग नाम के हैं परन्तु जो स्मार्टफोन से ना दोनों सेम हैं और यह 20,000 रुपए से थोड़ा नीचे भी आते हैं लगबाग 15-16,000 रुपए के आसपास और इसका कैमरा बहुत अच्छा है रियर कैमरा जो है वो थोड़ा सा सेशुरेट करता है में इसको परन्तु जो फ्रंट कैमरा है ना 20,000 के अंडर वन अफ द बेस्ट कह सकता हूं में से लाइट वीट फोन है और बैटरी लाइप भी बहुत अच्छी है साथ में 44 वोट की फास और आइकू मिलता है एमाजोन पर इसे जिन स्मार्टफोन की में बात कर रहा हूं ना सभी की लिंक्स डेस्क्रिप्शन मिल जाएंगे यदि आप हमारे द्वारा दिये गए लिंक को प्योग करके कुछ भी पज़ेश करते हैं तो थोड़ी सी सायता आप हमारी भी कर रहे है उस समय कौन्स की बात करने ना तो स्नैप डेकन 680 जो इनमें मिलता है वो ऐसे बहुत कमाल का परफॉर्मेंस एंटिक शिपसेट नहीं है थोड़ा एवरेश सी परफॉर्मेंस आपको देता है और डिस्प्ले में नॉच भी है तो ये भी देख लिएगा तो ओवराल ये डेमी नोट 11 भी बहुत अच्छा उप्शन है मोटो जी 52 भी बहुत अच्छा उप्शन है पर तो इस वाले फोन को मैंने स्पेशली सेल्फी कैमरा की परफॉर्मेंस के लिए रखा हुआ है चौथा फोन पोको एक्स पोर प्रो जो की बात करें ना तो वन अव बेस्ट डिस को भी सपोर्ट करता है और इसका जो कैमरा है ना वह भी थोड़ा सा प्राक्रतिक अर्थात नैचुरल रंग शो करता है इमेजस में यहां पर स्नैपडगन 695 चिपसेट मिलता है तो इसकी अपनी कुछ लिमिटेशन से जैसे कि आप 4K वीडियो नहीं शूट कर सकते हैं और 60FS का भी विकलप आपको नहीं दिया गया है 695 जो चिपसेट है एक 5G चिपसेट है और आपको डीसेंट टाइक की प्रफॉमेंस मिल जाती है बीजार रुपए के अंडर में अब बीजार रुपए के अंडर में कई स्मार्फोन हैं जो कि यह वाला चिपसेट लेके आते हैं अब ही मेरे पास नहीं है तो मैं टेक्स करके नहीं बता सकता हूँ पंतु यदि आप में से कोई इसे उप्योग कर रहा है फिलहाल तो आप अपना अन्बोस आजा कर सकते हैं कॉमेंट करके मातर यही युवाई लैग और बग वाला जो कारण है इसी वज़ा से मैंने इसे पोजिशन पर रखाया तीसरे नंबर पर कौन से फोन है रियल मी नार्जो 50 प्रो एक बात क्लिए करना चाहूंगा यह वाला फोन अभी वैसे 21,999 रुपए का है मतलब जो इसका ओरिजिनल प्राइस है यह है परन्तु इस पे कुछ न कुछ आफर्स चलते रहते हैं और कई बड़ा और बलकी फोन नहीं है थोड़ा हैंडी फोन है प्लास्टिक बिल्ड़ है परन्तु हाथ में पकड़ने में ऐसे बहुत चीफ फील नहीं होता अच्छा फील होता है जैसे हाथ में ऐसे पकड़ते है अब डैनल स्टी 920 चिप्सेट जो इसमें मिलता है इसकी पर्फ सबसे कम कॉंस मुझे इसी वाले फोन में लगे और अनक ही कुछ ब्लॉट्वेस मिल जाते हैं उन्हें आपको अनिस्टॉल करना पड़ेगा नोडिफिकेशन भी आदे हैं कुछ-कुछ एप्लीकेशन की तो उन्हें बंद कर सकते हैं और इस प्राइस पे 120 हर्स मतलब मिल ज और दूसरे नंबर पे है मोटो जी सेवेंटीवन अब यह वाला स्मार्टफोन लांच किया गया था थोड़ा महंगा था परन्तु आज के समय में यह बहुत अच्छी वैल्यू फो मानी बन चुका है इसका 6128GB वेरेंट अभी फिलहाल आपको 15,999 रुपई या इससे कम मिल सकता है भाई ब्रेंड ने तगड़ा ओफर दिया है इस पर साथ में कुछ कार्ड ओफर भी हैं उनके साथ थोड़ा सा और सस्ता मिल सकता है अर्था 15,000 रुपे के आसपास मिल सकता है रोज की बात करते हैं तो इसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी बहुत अच्छी है 6.4 मिलता है तो सबसे cleanest experience देगा आपको इस price पर यदि आप अपने smartphone में customization बहुत जादा नहीं करते हैं तब नी संदे आप stock Android smartphones को try कर सकते हैं इसका जो design है वो भी अच्छा है sleek है बहुत भारी अबल की phone नहीं है हाना कि plastic build है परने तो in hand feel overall पढ़िया इसकी और battery बेकप इस वाल payment होता है वह भी मैंने देखा है कि Moto में बाकी smartphone की तुलना में थोड़ा बेटर मिलता है अब जैसे Poco X4 Pro में Snapdragon 695 chipset मिलता था यहां पर भी same chipset है तो 5G capabilities यहां पर भी है परन्तु same 695 वाली limitations होती ना 4K 30fps वाली वो सब यहां पर भी कॉंस की बात करते हैं तो 60Hz की display है यहां प उसके पहिले यदि आपने वीडियो का भी तक लाइक नहीं किया है तो भाई साब लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्क्राइब कर लीजिए हम विनम्र निवेदन कर रहे हैं आपसे चैनल को भाई साब इतने लोग देखते हैं परन्तु 14-15 प्रच्छट लोगों ने ही सब सब्सक्राइब कर रखा है तो पहले नंबर पे हैं सैमसंग एलेक्सी M52 कुछ लोग बुलें भाई साब यह तो 30,000 रुपए का लाँच हुआ तब भाई साहब अभी जो ओफर चल रहा है आज की डेट में यह फोन 20,999 रुपए का मिल सकता है आपको एमाजोन पे आफ लाइ सारे यूजर्स के लिए प्रोज की बात करते हैं तो इसकी डिस्प्ले का पर बड़िया भाई सैमसंग का फोन है सुपर अमलड प्लश डिस्प्ले है 120 है का रीफ्रेश एट भी है स्टैप्डगन 770 8G चिप्सेट है तो परफॉमिस भी आपको बढ़िया मिल जाती है परन् बड़िया सेलफी कैमरा है यह 25-30,000 रुपए के हिसाफ से भी बहुत अच्छा कैमरा है जो बैटरी लाइफ है वो भी इसकी बड़िया है और सैमसंग की नॉक्स सिक्यूर्टी मिल जाती है यदि आप के लिए मैटर करती है तो बही सही है कॉन की बात करते है ना तो इसमें सिंगल स्पीकर एबरेज कोरेटी का विल्ट कोरेटी भी ऑड़ेज ही है और इसमें भी हेड़फोन जैक नहीं मिलता है यहां पर जितने भी स्मार्टफोन मैं बताइँ सब में 30, 30, 40, 44 ऐसे मिलता है इसमें 15 वाटका मिलता है हालांगी जो सैमसंग अब 2021 में पर लाउंच क चलता है ना इंडिया में अंडर 20 के की जो शेंडी है स्मार्टफोन की इन पर इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव दिखता है जैसे कि 4G स्मार्टफोन लेंगे तो ओर आल स्पेक्स अच्छी मिलते हैं डिस्प्ले अच्छा मिल जाता है चार्जिंग अच्छी मिल जाती है और हो सकते हैं और जो भी स्मार्टफोन आप लेने का निर्णय लेते हैं उनकी रिव्यूज और कमपैजनस आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर भी हैं बागी क्रेटर्स के चैनल पर भी है तो उससे आपको थोड़ा बेटर आइडिया मिल जाए कि आपको क्या चाहिए क्या मिल पर आए क्या मिसिंग है उसके पश्चाद जो आप निर्णय लेंगे वो थोड़ा सटीक होगा तो बस आज बना इतना ही वीडियो यदि आपको अच्छे लेगी हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और हम मिलते हैं आप सब्सक्राइब